yeh hai chahatein की कहानी में आए दिन आ रहे हैं बड़े ही दिलचस्प मोड़, जहां पर Rudra और Preesha की ज़िंदगी ने ले ली है एक और नई करवट। तो वहीं पर रुद्राक्ष ने देविका से शादी करने का फुल ऑन बना लिया है मन, लेकिन उसके बीच Preesha को देखकर रुद्राक्ष के दिल में होता है कुछ कुछ, और उसी कुछ कुछ का कंफर्मेशन करने के लिए रुद्राक्ष ने उठाया एक ऐसा कदम जिसमें बुरी तरह फंस गए हैं Preesha और खुद रुद्राक्ष। आज आने वाले एपिसोड में दिखाया जाएगा कि जैसे स्टोर रूम में Rudra Preesha को अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करने के लिए प्रेशराइज करता हुआ नजर आएगा, उसके बाद Preesha रुद्राक्ष से बार-बार यही कहती हुई दिखाई देगी कि उसके दिल में Rudra के लिए अब कोई भी फीलिंग्स नहीं है और वो देविका के साथ आगे आराम से मूव ऑन कर सकता है। लेकिन रुद्राक्ष बार बार Preesha को यही दबाव डालते हुए नजर आएगा कि तुम्हारे दिल में कुछ और है और तुम्हारी ज़ुबान पर कुछ और, इसीलिए कन्फेस करो कि तुम्हें अभी भी मुझे उसके साथ देखकर या किसी और के साथ देखकर जलन और तड़प होती है। Preesha बार बार रुद्राक्ष से दरवाज़ा खोलने के लिए कहेगी और उधर दिखाया जाएगा कि Armaan, देविका, सुलोचना हर कोई रुद्राक्ष और Preesha को ढूंढ रहे होंगे पूरे घर में, जो कहीं भी नज़र नहीं आएंगे। एट लास्ट Armaan को याद आएगा कि Preesha स्टोर रूम में लड्डू रखवाने के लिए कार्टन लेने गई थी और इसीलिए Armaan भी स्टोर रूम का रास्ता पकड़ेगा और जैसे ही Armaan स्टोर रूम के दरवाजे तक पहुंचेगा वहां पर रुद्राक्ष दरवाज़ा खोलेगा और सामने Rudra Preesha को देखकर हर कोई काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाएंगे। यानी कि Armaan के सामने बहुत जल्द खुल सकता है रुद्राक्ष और Preesha के अतीत का कड़वा सच कि रुद्राक्ष ही है वो शख्स जिसे Preesha कभी अपने दिलो जान से बेइंतहा मोहब्बत किया करती थी। अब देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि जब Armaan के सामने ये बड़ा सच खुलेगा कि रुद्राक्ष कोई और नहीं बल्कि Preesha का एक्स हस्बैंड है और देविका का होने वाला पति, वो Preesha के चलते ही देविका के इतने करीब आया है, तब क्या होगा Armaan का रिएक्शन, ये देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग।